खबर उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद से है, जहां पर क्षेत्र में आई बाढ़ के पानी से तबाही मच गई। बाढ़ का पानी गांव के भीतर घुस गया, जिससे लोग घर का सामान निकाल ऊंचाई पर रखे हुए हैं। मवेशियों का चारा भूसा पानी में बह गया। कई गांवों के संपर्क मार्ग भी टूट गए। आप सभी का Sabse Tez Khabar Shravasti चैनल में स्वागत है। चैनल को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी का बटन दबाना न भूलें, जिससे हर खबर आपको सबसे पहले मिलती रहे। पानी के भराव से हजारों एकड़ फसलें डूबकर खराब हो गई। श्रावस्ती क्षेत्र में पहली बार ऐसी बाढ़ देखने को मिली, जहां किसी वर्ष की बाढ़ में पानी नहीं पहुंचा, वहां भी इस साल पानी पहुंच गया। कई सालों का रिकार्ड तोड़ते हुए बाढ़ की विभीषिका ने ऐसी तबाही मचाई, जिससे जिन इलाकों में कभी पानी नहीं पहुंचा था, वहां पानी भर गया। पानी भीतर ही भीतर बस्तियों को जलमग्न करता हुआ घरों में घुस गया, जिससे कई गांवों में लोगों के मकान धराशायी हो गए। नवीन मॉडर्न थाना श्रावस्ती इलाके के चकर भंडार गांव के पारसनाथ वर्मा, सूबेदार वर्मा, गुनगे, राजित राम और प्रहलाद मौर्य के मकान धराशायी हुए। वहीं जेतवन को जाने वाले मार्ग को बाढ़ के पानी ने क्षतिग्रस्त कर दिया। बरसे पानी ने म्यांमार मठ का करीब 25 फीट की दीवार को गिरा दिया। इसी प्रकार से कोरिया मंदिर की बाउंड्री वाल और अंदर की 40 फीट दीवार बाढ़ के पानी से धराशायी हो गई। उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती की ये तस्वीरें हैं, जहां पर आप तस्वीरों में साफ देख पा रहे हैं कि किस प्रकार से बाढ़ के बाद बर्बादी का मंजर दिखने लगा। सड़क की जब ऐसी हालत है तो लोगों के घर और खेत खलिहान की क्या हालत होगी, उसका सिर्फ अंदाजा ही लगाया जा सकता है। स्थानीय लोगों ने बताया कि इस प्रकार की बाढ़ कभी श्रावस्ती में नहीं देखी गई और सबसे बड़ी बात जो लोगों को हैरत में डाल रही है वो यह कि अक्टूबर के माह में ऐसी बारिश और ऐसा बाढ़ का जो नज़ारा दिखा, ये कहीं ना कहीं लोगों को चौंकाने के लिए काफ़ी था। बड़े बुजुर्गों से जब बातचीत की गई तो उन्होंने भी बताया कि कई वर्षों में उन्होंने अपने जीवन काल में भी इस तरह की न तो बाढ़ देखी और न ही इस तरह की बरसात, जिससे जिधर देखो उधर, चाहे सड़क हो चाहे खेत खलिहान या घर द्वार, सब कुछ बर्बाद सा हो गया। जिले भर में पता नहीं कितने लोग ऐसे हैं जिनके दुकानों घरों में पानी घुसने से हजारों लाखों का नुकसान हुआ। चारों तरफ बस एक ही मंजर दिखाई देता है जो यहाँ से गुजरे बाढ़ की गवाही को गवाही साफ दे रहा है। श्रावस्ती जनपद के अलग-अलग हिस्सों की तस्वीरें आप देख रहे हैं Sabse Tez Khabar Shravasti चैनल पर, जिससे आपको अंदाजा लगा लग सकता है कि किस प्रकार बाढ़ ने यहाँ तबाही मचाई। कई कई फीट दीवार धराशायी हो गई, सड़कें क्षतिग्रस्त हुईं, आवागमन बाधित हुए, लोगों के घर मकान सब कुछ पानी में डूब गए। हालांकि सब कुछ अब सामान्य होने लगा है, फिर भी तबाही की तस्वीरें सामने आ रही हैं।